नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं Axis Bank के बारे में। स्टॉक बिल्कुल ही रॉकेट हो गया है, 13.39% आज ऊपर क्लोजिंग दी है। कोई बड़ी न्यूज़ आई है स्टॉक में, वो अब बड़ी न्यूज़ भी मैं आपसे शेयर करूंगा। तो क्या हमें इस प्राइस पर इसे बाय करना चाहिए या नहीं, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। तो चलिए बात करते हैं Axis Bank के बारे में। तो आप देख सकते हैं Axis Bank का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है थ्री एटी सेवन रुपीज़, जो कि है 13.39% ऊपर। अगर बात करें इसके वन ईयर रिटर्न्स के बारे में तो आप देख सकते हैं कि माइनस फिफ्टी एट परसेंट के रिटर्न्स दिखाई दे रहे हैं। बहुत ही गंभीर गिरावट देखने को मिल रही है। फाइव ईयर के लॉन्ग टर्म में देखें तो अभी निराश ही हुए हैं, forty point nine three percent के नेगेटिव रिटर्न्स है। की मैट्रिक्स देखेंगे, पी रेशियो है 17.42 और सेक्टर का पीई है 23.47, प्राइस टू बुक रेशियो है 1.29, सेक्टर का प्राइस टू बुक है 1.42 और डिविडेंड यील्ड है 0.29% और सेक्टर का डिविडेंड यील्ड 1.15%। अब बात करेंगे इसके फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में। तो आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ट्रेंड 2016 में रेवेन्यू थी 51,000 करोड़ और 2019 में हो गई 70,000 करोड़। लेकिन अगर आप देखेंगे प्रॉफिटेबिलिटी की तो काफ़ी वॉलेटिलिटी देखने को मिली है। प्रॉफिट 2016 में 8.34 थाउजेंड करोड़ था और 2019 में 5.03 थाउजेंड करोड़, लेकिन 2018 में तो 0.45 थाउजेंड करोड़ हो गया था। काफ़ी वॉलेटिलिटी है प्रॉफिट्स में, इसी वजह से चार्ट्स में भी हमें बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल सिचुएशन देखने को मिली थी पिछले कुछ सालों से। तो अब देखते हैं वो बड़ी न्यूज़ क्या है जिसके कारण इतनी भारी तेज़ी देखने को मिली। तो वो न्यूज़ है कि कार्लाइल ग्रुप इन्वेस्ट करना चाहता है one billion dollars Axis Bank में। तो आप समझ सकते हैं बहुत ही बड़ी बात है Axis Bank के लिए और मार्केट्स ने इसे पॉजिटिवली लिया है। कार्लाइल ग्रुप अगर वन बिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट करता है तो Axis Bank के लिए बहुत ही पॉजिटिव बात है और स्टॉक इसी वजह से आज ऊपर भी गया था। तो अगर आप ये डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे पढ़ सकते हैं। अब हम देखेंगे इसके चार्ट्स पर कैसी मूवमेंट दिखाई दे रही है। मैंने आपके लिए दो लाइंस ड्रॉ की हैं, जिसमें एक लाइन है सपोर्ट की लाइन, नीचे की लाइन सपोर्ट की लाइन है और ऊपर की लाइन है रेजिस्टेंस की लाइन। तो ये जो ट्रेंड फॉलो करता हुआ दिखाई दे रहा है वो तो है बियरिश ट्रेंड, लेकिन अगर आप देखेंगे तो आज इसने अच्छी खासी बड़ी ग्रीन कैंडल बनाई है क्योंकि 13% ऊपर क्लोज हुआ है। स्टॉक अपने 20 डेज के ईएमए के भी ऊपर क्लोजिंग दी है और इस जो रेजिस्टेंस लेवल हमने बनाया है उसके ऊपर थोड़ी सी इसने ऊपर क्लोजिंग दी है, लेकिन कल का वेट करना होगा कंफर्मेशन के लिए कि क्या ये रेजिस्टेंस लेवल टूट पाता है या नहीं। अगर बात करें इसके नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल की तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल होगा फोर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का और अगर उसके बाद के रेजिस्टेंस की बात करें तो वो है 50 डेज का ईएमए 440 का लेवल।
सपोर्ट की बात करें तो मुझे तो नहीं लगता कि अभी इसमें थोड़ी दिनों तक गिरावट आएगी। मुझे लगता है कि थोड़े दिन तक ये स्टॉक प्राइस ज़्यादा ऊपर रह सकता है, लेकिन सपोर्ट देखना भी ज़रूरी है। सपोर्ट अगर पहले की बात करें तो 325 का सपोर्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि वहाँ पर उसने पहले भी एक बार सपोर्ट लिया था और उसके बाद अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। तो अब देखेंगे लॉन्ग टाइम चार्ट, जिसमें एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगा, जिससे हमें पता चलेगा कि लॉन्ग टाइम में इसने कैसी मूवमेंट दी है। तो आप देख सकते हैं लॉन्ग टाइम में ये काफ़ी कुछ ज़्यादा ही वॉलेटाइल रहा है, डीप करेक्शन देखने को मिलते हैं। बैंक बड़ी है, अच्छी बैंक है ओवरऑल, लेकिन काफ़ी डीप करेक्शन बीच में देखने को मिलते हैं। इसलिए जनरली मैं आपको कोटक बैंक और एचडीएफसी बैंक ही रेकमेंड करता हूँ for your long term portfolio. लेकिन अगर आपको Axis Bank बहुत ही ज़्यादा नीचे मिलता है तो उसमें पोजीशन बनाने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि रिस्क और रिवॉर्ड का रेशियो हमारे फेवर में हो जाता है। तो अब देखेंगे अलग-अलग इंडिकेटर्स और उसके बाद बात करेंगे पोजीशंस के बारे में। तो आप देख सकते हैं मनी फ्लो इंडेक्स ने आज स्पाइक लिया है, 40.51 हो गया है मनी फ्लो का इंडेक्स। अब देखेंगे इसका आरएसआई हमें क्या बता रहा है, आरएसआई का नंबर क्या है। तो आप देख सकते हैं आरएसआई है 49, उसने भी एक बड़ा स्पाइक लेता हुआ दिखाई दे रहा है। अब देखते हैं एमएसीडी की सिचुएशन कैसी बनी हुई है। तो एमएसीडी ने अभी एकदम सही से तो हमें बुलिश क्रॉसओवर नहीं दिया है, लेकिन बुलिश क्रॉसओवर अगले दो दिनों में दिखने को मिल सकता है, ऐसा मुझे लगता है। अब बात करेंगे बॉलिंजर बैंड के बारे में कि कैसी मूवमेंट बॉलिंजर बैंड में है। तो आप देख सकते हैं बॉलिंजर बैंड में ये अपने मीडियन के आसपास क्लोज हुआ है, यानी कि अच्छी खासी तेज़ी आज दिखा चुका है। तो अगला जो रेजिस्टेंस का लेवल है उसके बारे में मैं बात कर चुका हूँ, 425 का लेवल है और बॉलिंजर बैंड के मीडियन के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। लेकिन पहले भी एक बार ये मीडियन के आसपास क्लोज हुआ था, उसके बाद गिरावट देखने को मिली थी। तो ऐसा हो सकता है कि इसमें गिरावट लगे, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए बात करें तो करंट मार्केट प्राइस में आपको बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ पोजीशन बनाने के लिए। वैसे तो लॉन्ग टर्म में ये प्राइस भी बुरा नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि ये प्राइस को ये सस्टेन नहीं कर पाएगा, थोड़ा और नीचे आ सकता है। पोजीशन की बात करें तो अगर आपने बहुत ही ऊपर पोजीशन बनाई है तो मैं आपको बेचने की राय नहीं दूंगा, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक बहुत ही टूट चुका है, आप बहुत ही डीप लॉस में चल रहे होंगे। तो मेरी राय यही है कि आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए। लॉन्ग टर्म में ही आपको अच्छे पैसे बना कर देगा, लेकिन शॉर्ट टर्म में थोड़ा अंडर प्रेशर रह सकता है। लेकिन इस न्यूज़ के कारण थोड़ी और तेज़ी भी दिखा सकता है, यही मैं साथ में बोलना चाहता हूँ। अगर आपने नीचे पोजीशन ली है, आपने लो के आसपास पोजीशन ली है 300 के लेवल पे, तो मेरा मानना है कि आप इसे होल्ड कीजिए, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि ओवरऑल बैंक फंडामेंटली स्ट्रांग है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत ही ज़्यादा उतार चढ़ाव आते हैं, इसलिए जनरली मैं रेकमेंड नहीं करता। लेकिन अगर आपने अच्छे प्राइस पर लिया है तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। फ्रेश पोजीशन की बात करें तो मैं करंट मार्केट प्राइस में फ्रेश पोजीशन बिल्कुल भी नहीं बनाने वाला, और मैं आपको भी यही राय दूंगा कि आप भी करंट मार्केट प्राइस पे अवॉइड कीजिए। अगर आपको पोजीशन बनानी है तो मैं आपको कहूँगा कि 325 का लेवल अच्छा सपोर्ट था, उसके ऊपर आपने अगर पोजीशन नहीं बनाई है तो अभी आप वेट कीजिए। और मुझे लगता है कि 300 के नीचे इसमें अच्छी वैल्यू आती है, क्योंकि मैंने आपको दिखाया कि फाइनेंशियल ट्रेंड कितना उटपटान था, बहुत ही प्रॉफिट ऊपर जाते हैं, बहुत ही नीचे आ जाते हैं। इसलिए मेरा मानना है कि Axis Bank को हमें सेफ साइड होते हैं तभी इनमें इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि पहली priority H D F C bank, Kotak bank को दीजिए, उसके बाद आई सी आई सी आई बैंक को दीजिए, उसके बाद हमें Axis Bank में इन्वेस्ट करने का सोचना चाहिए। इसलिए मेरी राय अभी भी यही रहेगी कि 300 के नीचे अगर आपको ये मिलता है तो आप उसमें माल ले सकते हैं, लेकिन अभी मैं तो इसमें करंटली इन्वेस्टमेंट नहीं करने वाला, इसलिए मैं भी आपको यही राय दूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.